नमस्कार, स्वागत है हमारे इस खास पेशकश में। दरअसल आज हम पहुंचे हैं इंद्री विधानसभा के उस हलके में जहां पर लोगों का मूड समझने की कोशिश कर रहे हैं कि दरअसल अब चल क्या रहा है। दरअसल इंद्री विधानसभा में मौजूदा जो विधायक हैं वो सरकार में राज्य मंत्री भी हैं और भारतीय जनता पार्टी से चुने गए हैं, लेकिन समस्याएं अभी भी ऐसी हैं कि जो लोग बयां करना चाहते हैं। दरअसल हकीकत क्या है और फसाना क्या है, इसी मुद्दे पर बात करेंगे कि क्या क्या लगता है जी आपके इलाके में विकास भरपूर हुआ?
विकास नहीं होया जी।
क्यों नहीं हुआ?
नहीं होया। एक कर्ण जो है जो bjp का, इसको अपनी अपनी बरादरी का काम करता है।
अच्छा।
हाँ, अपनी बरादरी का काम करता है। जो चूल कास्ट के जो गरीब आदमी है उनका कहीं काम करते हैं।
नहीं, मैंने सुना कि कश्यप समाज की भी अच्छी वोटें हैं, शेड्यूल कास्ट की भी अच्छी वोटें हैं।
हाँ, वोटें तो हैं अच्छी।
फिर फिर तो वोट के लिए तो नेता तो काम करता है।
नहीं करता बहुत ही। मैंने दो तीन दिन दरखास्त दी, मेरा घर मकान पड़ रखा है, मेरे पास घर में सोने की जगह नहीं है, सोने की जगह नहीं है। एक मकान एक चबारा, चबारे में लड़का रहता है मेरा, हम तीन परिवार रहते हैं अभी उस कमरे में। तो मैं उसको बोलते हैं भाई हमें कोई बिजली पानी दो, हमने जहाँ पैसे ला रखे मकान पे वहाँ बिजली पानी नहीं दे रहा मेरे तो।
ये कहानी है।
हाँ।
दरअसल समस्याएं अंबार बहुत है यहाँ पर और लोग जानते हैं कि अगर हमने विधायक को चुना है तो हमारी समस्या हल करें। मैं कुछ युवा से बात कर रहा हूँ, क्या लगता है जी, आप ही बताओ ना, आपके इलाके में विकास हुआ?
नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं नहीं मानता कि यहाँ पे विकास का काम हो रहा है।
अच्छा, विकास नहीं हुआ। बाबू जी, आप तो बहुत वरिष्ठ हैं और बड़ा राजनीतिक उलटफेर देखा होगा आपने। यहाँ पर कंबोज बिरादरी के जो है विधायक चुने गए और ये कहा गया कि ये तो तस्वीर बदल देंगे, कुछ बदली तस्वीर?
नहीं, फिलहाल तो तस्वीर नहीं बदली, पर लेकिन जैसे ही एलएसपी से बाबू करताराम जी आएंगे और वो एक जुझारू नेता है के रूप में आएंगे और यहाँ पे विकास के नए रास्ते खोल लेंगे और कश्यप बिरादरी का भी और सभी बिरादरियों का साथ लेकर के चलेंगे।
नहीं, आपको आपको यहाँ पर सुनिए सुनिए, आपको क्यों लगता है कि यहाँ पर एलएसपी जीत सकती? कारण?
एलएसपी इसलिए जीत सकती है क्योंकि सारे haryana में कश्यप बिरादरी को किसी भी पार्टी ने आज तक कोई भी टिकट नहीं दिया अब मौजूदा, और बाबू करताराम अपने कश्यप बिरादरी से आते हैं, जबकि सारा इंद्री डिस्ट्रिक्ट इसमें कंस्टिट्यूंसी में बाबू करताराम जी का मतलब ऐसे यहाँ पे सबसे ज़्यादा कश्यप वोट हैं और कश्यप बिरादरी की कोई भी कहीं पे मतलब ऐसा कोई पूछ नहीं हो रही और इन इनको आगे नहीं निकलने दिया जा रहा है। समाज में नए बच्चे तरक्की भी कर रहे हैं लेकिन अपने समाज के लिए उनको आगे नहीं आने देता, दबाया जाता है।
ये कारण है, ये कारण,
इसी यही सबसे मेन कारण यही करके है।
बिल्कुल सही।
और सभी को
दरअसल कंबोज बिरादरी की भी अच्छी वोटें हैं और कश्यप बिरादरी की अगर बात करें तो कम से कम ये बताया जा रहा है अनुमानित लगभग तीस हजार से भी अधिक वोटें हैं, लेकिन सब सैंतीस हजार, माफ कीजिएगा, सैंतीस हजार वोटें हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये समाज कहता है कि उनकी पूछ नहीं हुई।
सैंतीस हजार करीब।
आपको भी ऐसा ही लगता है?
यस, ऐसा जी कि यहाँ जब से ये पिछली सरकार आई है ना, bjp की गवर्नमेंट आई, उससे पहले congress की गवर्नमेंट थी। ये जो रोड चल रहा है ना, मेन रोड करनाल से इंद्री और लाडवा जमुनानगर जाता है, इसको उससे पहले जो है ना इसका सर्वे हुआ था और पाँच साल हुए, देख लो आप इस सड़क से गुजर के देख लो, इतनी एक्सीडेंट हो चुके हैं यहाँ, ये सड़क पाँच साल हो गए नहीं बन पाई, कहाँ भी इसका विकास? और आप इलाके
लेकिन लेकिन bjp कहती है हमने तमाम सड़कें बना डाली, लोग मक्खन वाली सड़कों पे चल रहे हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, आप खुद देखिए जा करके, देखिए आप नज़दीक है सड़क के, आप चल के देखिए, कोई डिवाइडर नहीं, कोई नियम नहीं लगा रखे वहाँ, कोई रात को जो चले कोई वहाँ लाल रंग का कोई पता लगे कि भाई आगे जो है ना खड्डा है या वो, वो बॉर्डर है, बीच में डिवाइडर है, वो भी नहीं लगा रखे। और ठेकेदार जो है ना पाँच साल हुए लग रहे हैं यहाँ, और ये सरकार करी कि सड़कों का विकास कर दिया, सड़कों का इंद्री हल्के की आप इलाके में जाकर देख लो, बहुत सी सड़कों में खड्डे मिलेंगे और ज़्यादा ज़्यादा खड्डे मिलेंगे। रही बात पक्षपात की, जब से यहाँ ये कर्णदेव कंबोज जी आए हैं, इन्होंने अपने बिरादरी का पक्षपात किया है नौकरियों के अंदर भी, ज़्यादातर चाहे वो ठेकेदार हैं, चाहे वो किसी उसमें फोर्थ क्लास में है, चाहे डीसी रेट में है, इन्होंने अपने ही जो है ना भर्ती की है और भेदभाव किया इलाके के अंदर। और इलाके में आप जा कर के पूछ लो किसी भी एससी और बीसी के दूसरे समाजों को, वो यही बताएगा कि भी इन समाजों का तो जमीकती जो है ना आशिए पे रखा कर्णदेव कंबोज जी ने, इनकी दूसरी समाजों की नहीं सुनी। इसलिए लोगों के अंदर विरोध है इस बात का कि भी ये भी जो है ना अपना बरादरीवाद पे, बरादरीवाद पे।
बिरादरी बात। मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि दरअसल जो एलएसपी पार्टी है उसने जब जींद का पहला उपचुनाव लड़ा तो उन्होंने ब्राह्मण कैंडिडेट उतारा और स्थिति ये थी कि ब्राह्मण कैंडिडेट के आने से एलएसपी पार्टी में एक शक्ति आई और कहीं ना कहीं उसका जो वोट बैंक था वो बहुत बढ़ा। और यही कारण है कि उनको लगता है कि अब इस बार चुनाव में उतरना चाहिए। और क्योंकि एलएसपी पार्टी के जो प्रमुख हैं वो सांसद भी रह चुके हैं और भाजपा के सांसद रहते उन्होंने भाजपा के पूरे पर्चे खोले और बताया क्या किया। आ, हम एक शख्स से और बात करते हैं। वैसे तो वो पहले प्रशासन में रहे हैं, डीएसपी के पद पर रहे हैं, लेकिन इस बार उनको लगता है कि एलएसपी पार्टी से अगर ताल ठोकी जाए तो शायद विधायक बना जा सकता है। आखिर क्यों, उन्हें जानते हैं। आपको क्या लगता है सर, एलएसपी से आएंगे तो विधायक बन जाएंगे, क्यों ऐसा?
देखिए, ऐसा है, हमारी पार्टी का जो पहला नियम है समानता का है। हम किसी जाति विशेष की बात नहीं करते, हम सबको समान भाव से देखते हैं। और अब इसीलिए हमारे राजकुमार सैनी जी ने सेंट परसेंट आरक्षण, यानी कि हम अपने घर से लागू करें, जिस जाति की जितनी जनसंख्या है उसके आधार पर ही टिकट दिया जाए, उसके आधार पर भी उनको चुनाव लड़ाया जाए और उसके आधार पर ही उनको अधिकार मिले। हमारा ये मानना है। दूसरा, जब भारत आज़ाद हुआ, सब भारत में ऐसे ऐसे परिवार हैं आज़ादी से आज तक फोर्थ क्लास की भी नौकरी नहीं है। और कई कई परिवार ऐसे हैं, मैं विशेषकर haryana की बात करना चाहूँगा कि पांच पांच लोग एक ही परिवार के नौकरियों में हैं।
ऐसा नहीं होना चाहिए था। समाज जो स्वतंत्रता की लड़ाई थी वो शुरू होनी चाहिए थी एक परिवार एक रोजगार से, तभी सभी का साथ और सभी का विकास हो सकता था।
एक, एक, एक बारे में कहा जाता है कि जब भी किसी विधानसभा क्षेत्र से कोई ऐसा विधायक जब मंत्री बन जाए तो इलाके की तस्वीर बदल देता है। मैंने सुना आपके यहाँ तस्वीर बदली, लेकिन सुना कि कैंसर भी यहाँ पे बड़ी तेजी से बढ़ रहा है।
देखिए रमेश जी, ऐसा है, यहाँ सबसे पुरानी समस्या है इस हल्के की, धनौरा माइनर है एक, जिसमें इंडस्ट्रीज का दूषित पानी आता है। जितनी भी सरकारें आई हैं सभी कहते थे कि मैं साल में इसको बंद करा दूंगा, दो साल में बंद करा दूंगा, आज तक तो ये बंद नहीं हुआ। और आप आसपास के गांव में देखोगे तो आपको कम से कम पंद्रह बीस लोग, दस दस लोग हर गांव में जो इस कैंसर की बीमारी से जूझते हुए नजर आए।
मेन कारण आप इसी को मानते हैं?
ये तो है ही है, नेचुरली है, उसमें जहरीली गैस निकलती है।
लेकिन सरकार कहती है उद्योग धंधे होंगे तो पैसा आएगा, और उद्योग धंधे होंगे तो आपके सामने है कि फैक्ट्रियां चलेंगी तो जहर ही उगलेगी, क्योंकि अमृत तो उगलने से रही।
अब उद्योग धंधों की बात पे आप आए हो, कितने उद्योग धंधे बंद हो चुके हैं। इस सरकार में बेरोजगारी इस कदर है कि दुकानदार आराम से बैठे हैं, सो रहे हैं, बाहर बेरोजगार आराम से बैठे हैं और खेत में किसान रो रहे हैं। ये है हमारे आजकल के जो व्यवसाय है। मंदी की इतनी मार है, किसी भी गरीब आदमी को दो जून की रोटी पैदा करने के लिए भी समस्या है।
तो आप ये मानते हैं कि आपकी पार्टी लड़ेगी तो लोकतंत्र सुरक्षा, यानी कि लोकतंत्र में रहने वाले सभी के लिए सामाजिक सुरक्षा लेके आएंगे?
मैं एक छोटी सी बात बताता हूं आपको। एक मनरेगा स्कीम चली हुई है जिसमें सौ दिन का रोजगार है, लेकिन उसका यूज कोई नहीं हो रहा ना, खाम खा की। उसको तीन सौ दिन करके और मजदूर और किसान को खेती के साथ जोड़ दिया जाए।
टक्कर किसे मानते हैं आप अपने इलाके में?
हमारी तो टक्कर में है ही नहीं। जैसे अभी bjp कह रही है पचहत्तर पार, तो दिल्ली में पिछली बार उन्होंने पैंसठ पार का नारा दिया था और उसमें तीन ही सीट ले पाए थे। तो अब की बार मैं ये मानता हूँ जो जनता की आवाज़ है इनको जल्दी भगाने वाली है और ये नीचे नीचे चिंगारी सुलगी हुई है। ये महीने दो महीने, महीना ही रह गया है, एक महीने के बाद लावा बनके जब फटेगा ज्वालामुखी, तब इनको पता चलेगा अपनी असलियत का।
बहुत बहुत धन्यवाद। दरअसल जब ज्वालामुखी फटेगा तो ज्वाला भी गिरेगी और ज्वाला गिरेगी तो एहसास दिलाएगी कि दरअसल इसकी तपिश क्या होती है और इसका एहसास क्या होता है। जाहिर तौर पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार को लगता है कि वो 75 प्लस के मिशन में यहाँ से भी सफल होंगे, लेकिन हालात कुछ ऐसे नहीं है कि वो सफल हो सकते हैं। बहुत कड़ा मुकाबला है, बहुत कड़ी टक्कर है, क्योंकि जब आप एक समाज को साथ लेके चलेंगे और सर्व समाज के बारे में नहीं सोचेंगे तो जीतना इतना आसान नहीं हो सकता। इस कार्यक्रम में इतना ही। हम किसी और जगह चलेंगे और जानेंगे इंद्री विधानसभा में कि वहां की जनता का क्या मूड है, क्या वाकई भारतीय जनता पार्टी के 75 प्लस मिशन में यहाँ की जनता सहयोग कर पाएगी या उनको बाहर का रास्ता दिखाएगी। तब तक के लिए नमस्कार।